Okay, hello, hi. Uh, ये एक क्वेश्चन है that figure shows a ray of light as travels from medium A to medium B. Uh, refractive index of the medium B relative to medium A is okay. तो उन्होंने कुछ एक पर्टिकुलर क्वेश्चन पूछा है। Forget about what they're asking, वो जो पूछ रहे हैं ना उसके बारे में भूल जाओ। पहले तुम ये आइडेंटिफाई कर लो कि एंगल आई कौन सा है और आर कौन सा है, रिफ्रैक्टेड एंगल कौन सा है और इंसिडेंट कौन सा है। अब लाइट रे यहाँ से जा रही है, you can use the arrows to identify कहाँ से कहाँ जा रही है। देखो मैं उसको हाईलाइट कर रहा हूँ, तो ये इनकमिंग रे है, right, this is incident ray, और, uh, कहाँ पे जा रही है वो, इधर जा रही है, मतलब ये रिफ्रैक्टेड रे है, राइट, ये रिफ्रैक्टेड रे है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि, uh, ये जो एंगल 60 है ये क्या है, एंगल आई है, और ये जो एंगल 45 है दिस वन, क्योंकि नॉर्मल के साथ एंगल गिनना पड़ता है ना, एंगल 45 क्या है, एंगल आर है। तो आपको एंगल आर मिल गया और एंगल आई मिल गया। So what is angle I? Angle I is 60 degree, angle R is 45 degree, correct. अब इसके अंदर वो लोग क्या पूछ रहे हैं, आ, मतलब लाइक इसमें से हम लोग क्या निकाल सकते हैं, आई से आर में जो जा रहे हैं, तो वी कैन फाइंड आउट जिसके अंदर लाइट रे जाती है उसको पहले लिखना पड़ता है। मतलब we can with the help of this light ray A से बी में जा रही है ना, लाइट रे कहाँ से कहाँ जा रही है, ए से बी में, तो we can find out refractive index of B with respect to A, ये निकाल सकते हैं हम लोग। अब यहाँ पर फॉर्मूला क्या बनेगा, the formula will be sine I by sine R, ठीक है, वैल्यू पुट कर दो। साइन आई का वैल्यू कितना है 60 और आर का वैल्यू कितना है 45, N B A. Okay, sine 60 मतलब कितना रहता है, रूट थ्री बाई टू, और साइन 45 कितना रहता है, one by root two. Okay, तो, अ, फिर हम लोग उसको ऊपर नीचे कर लेते हैं so that we can solve this. Root three by two और वो रूट तक, रूट टू कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा, so this will become root two. Two को क्या लिख सकता हूँ मैं, root two into root two. Okay, तो रूट थ्री, टू को क्या लिख सकता हूँ मैं, root two into root two into root two. अब क्या कटेगा, रूट टू कटेगा रूट टू के साथ, तो बचेगा क्या फिर, root three by root two. ये किसका आंसर है, एन बी ए का। अब क्वेश्चन में देखो हमको वही चाहिए था क्या, refractive index of B with respect to A बोला है, हाँ तो फिर बराबर है। This is what exactly we have found out, refractive index of B with respect to A, that is root three by two. Answer क्या आना चाहिए, ए। हो गया, थैंक यू।